आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सवाल यहाँ पे कह रहा है a woman with blood group A यानी कि हमारे पास एक वुमेन है जिनका blood group क्या है, उनका blood group है ए उन्होंने शादी कर ली एक मैन से जिनका blood group क्या था, उनका blood group था बी तो अब हमें बताना है कि उनके जो प्रोजेनीज होंगी, उनके अंदर कौन सा पॉसिबल blood group हमें कॉमनली देखने को मिलेगा। साथ ही साथ हमें बताना है इसके अंदर जो हमारे एलील्स होते हैं, जो हमारे इस इनहेरिटेंस में इन्वॉल्व हैं, उनके बारे में भी हमें थोड़ी सी बात करनी है। तो आइए देख लेते हैं। सबसे पहले बात करूँ अगर एलील्स के बारे में तो हमारे जो एलील्स होते हैं, जो हमारे blood group के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, किसके अंदर? Human human blood grouping system के अंदर। तो इसके एलील हमारे डिनोट होते हैं आई से। हाँ जी, अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे blood group ए के बारे में तो blood group ए के दो एलील्स पॉसिबल है। एक तो आई ए आई ए यानी कि होमोजाइगस कंडीशन, और यहाँ पे हेटेरोजाइगस कंडीशन कैसे रिलेट करूंगा मैं, आई ए और एक स्मॉल आई से। तो ये हमारी हेटेरोजाइगस कंडीशन हो गई, ये हमारी होमोजाइगस हो गई। सेम हमारी बी के लिए हो सकती है। बी के लिए क्या हो जाएगी, होमोजाइगस कंडीशन में हमारे दोनों एलील्स जो होंगे आई के आई बी आई बी होंगे, और अगर हेटेरोजाइगस कंडीशन होगी तो यहाँ पे आपको आई बी और आई, आपको पता ही होगा होमोजाइगस कंडीशन क्या होती है, यानी कि जो दोनों हमारे एलील हैं वो दोनों सेम है, तो ये हमारे होमो, होमो का मतलब सेम, तो होमोजाइगस कंडीशन हो गई। बात हो रही है अगर हेटेरोजाइगस कंडीशन के बारे में, हेटेरो का मतलब होता है डिफरेंट। तो आप देख सकते हैं एक हमारा कैपिटल आई है और एक हमारा स्मॉल आई है, तो ये दोनों हमारे डिफरेंट है, इसलिए इसको बोला जाता है हेटेरोजाइगस कंडीशन। ये तो मैंने आपके पॉसिबल एलील बता दिए जो हमारे इस इनहेरिटेंस में इन्वॉल्व है। अब मुझे बताना है कि हमारे जो blood group है पॉसिबल जो कि progeny में देखने को मिल सकते हैं, तो इसके लिए मुझे करना पड़ेगा यहाँ पे एक क्रॉस, और जो हम क्रॉस करते हैं वो किसकी मदद से करते हैं, वो हम करते हैं पुनेट स्क्वायर की मदद से। ये जो पुनेट स्क्वायर होता है ये हमें बता देता है हमारे जो progeny है उसके अंदर क्या देखने को मिलेगा। मैं होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस दोनों कंडीशन लेके आपको समझाना पसंद करूंगा कि आखिरकार जो हमारी प्रोजेनीज है उसके अंदर कौन से टाइप का blood group हमें कॉमनली देखने को मिलेगा। तो मैं दो टेबल बना लेता हूँ या दो पुनेट स्क्वायर बना लेता हूँ। ये आ गए हमारे दो पुनेट स्क्वायर। अब मैं दोनों के यहाँ पे क्या है, दोनों के एलील्स को अलग अलग लिख लेता हूँ। यहाँ पे आ गए हमारे आई ए और आई ए, ये मेरी होमोजाइगस कंडीशन को दर्शा रहे हैं, ये हमारे मैन के आ गए। और ये वाला जो मैं पुनेट स्क्वायर बता रहा हूँ ये मैं हेटेरोजाइगस कंडीशन के लिए बना रहा हूँ, तो आपको दोनों तरीके से मैं समझा दूंगा। आप ये आ गया मेरी हेटेरोजाइगस कंडीशन के लिए। अब मैं देख लेता हूँ यहाँ पे क्रॉस करके देखता हूँ तो हमारी प्रोजेनीज होंगी उसके अंदर blood group किस प्रकार से आएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा आई ए और आई बी, यहाँ पे आ गया हमारा आई ए और आई बी, और यहाँ पे भी आ गया हमारा आई ए और आई बी, और इधर भी आ गया हमारा आई ए और आई बी। और वहीं अगर मैं हेटेरोजाइगस कंडीशन की बात करूँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा हमारा आई ए और आई बी, ये आ गया हमारा आई ए और आई, यहाँ पे आ गया हमारा आई बी और आई, और यहाँ पे आ गया हमारा क्या, आई आई।
बात कर लूँ अगर मैं progeny के बारे में दोनों केस में, तो हमारी जो होमोजाइगस कंडीशन थी, यहाँ पे अगर मैं progeny देख रहा हूँ तो हमारी जो जितनी भी प्रोजेनीज आएंगी उन सभी का blood group कैसा होगा, उन सभी का blood group होगा ए बी। हाँ जी, यानी कि ए बी हमारी हंड्रेड परसेंट आएंगी, जितनी भी progeny आएंगी सभी का blood group A B होगा हमारा। वहीं अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे हेटेरोजाइगस कंडीशन की, तो यहाँ पे हमारे जो ब्लड ग्रुप्स होंगे वो चेंज हो जाएंगे, यानी कि जो 25 परसेंट होंगी हमारी वो किस प्रकार की होंगी, वो होंगी हमारी ए बी blood group की। 25 परसेंट होंगी हमारी किस प्रकार की, हमारे ए blood group की। 25 परसेंट होंगी हमारी बी blood group की, और जो बची 25 परसेंट है उनका blood group होगा ओ। तो हमारी चार पॉसिबिलिटी आ जाती हैं हेटेरोजाइगस कंडीशन में, और एक ही पॉसिबिलिटी रहती है हमारी होमोजाइगस कंडीशन में। तो यहाँ पे हो जाता है हमारा question complete. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।